हमारे फार्म के बार हम लोग चार मड बंगलोज बना रहे हैं और मैं आपको एक क्विक प्राइमर देना चाहरा था कि ये कंस्ट्रक्शन कैसे काम करते हैं और इसके क्या ड्वैंड देखे सबसे हले तो नीव खुदी नीव के ऊपर ये प्लिंथ लेर है जिसे हम हिंदी में पलंथ भी कहते हैं पलंथ के ऊपर एक बैंड है तो ये सिमेंट इसमें सारा सिमेंट प्रेयोग हुआ है तो ये 100% सस्टेनेबल नहीं है कंस्ट्रक्शन पर ये लेर आपको जरूरी है ताकि पानी जो है आपकी मड बेडिंग को टच ना करे इवन ये जो दिवारे हैं इसम सारी चुनाई है ये 12 इंच की इंटे और 18 इंच की चुनाई चली है तो ये जो इंटे हैं यहीं पर मिट्टी हमने खो दी उसमें पानी मिलाया भूसा मिलाया और उसी की इंटे भूसे से क्या होता है भूसा acts as this fiber जिससे इस इंट की strength जो है वो बढ़ जाती है इन फैक्ट ये जो इंटे हैं इसको हम सुखाते भी धीरे हैं तरपाल ढखके ना की जल्दी से जल्दी क्योंकि उसमें क्या होगा कि ये बाहर से पक जाएगी अंदर से कच्ची रह जाएगी और लगाते वे तूट सकती है फिर ये जो मौटार का इस्तमाल हो रहा है ये भ गोबर फैं में मिले होंगी उसमाओं भी मौटाया और ये से बहले मैं आपको एक और चीज़ बताओं कि पीछे जो लाल इंट दिख रही है ये हमने क्यों लगाई है तो देखिए ये जो है ना ये मेरे पीछे बन रहा है बाथरूम और ये है किचन तो इनकी वेट वाल्स रहती है आज इन कि यहां पर प्लंबिंग का काम होगा तो प में पिलर्स और बीम्स नहीं है अब एक जो हमने हाइब्रिट चीज़ करी है वो यह कि नीचे नीव पलंथ होते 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 ये पूरा एक सरिया डला है और साथ में ब्रिक वर्क ऐसा है कि हमने बीच में गैप छोड़ा है और जैसे से चुनाई ऊपर चल रही है हम इसमें ब अर्थकोएक में आपको एक फ्लेक्सिबिलीडी चाहिए अगेन नौट स्ट्रक्चल इंजीनियर तो जितना मैंने पढ़ा है जितना मैंने सुना है उससाब से किया अच्छा एक और जो बेनेफिट है अठारा इंच की दिवार का ये इट हाई थर्मल मैस तो जिन जगाओं पर जो डे नाइट रेंज होती है ना टेंपरेचर की वो काफी जादा होती है वहां पर ये काफी अच्छा रहता है क्योंकि जब बाहर गर्मी होगी तो अंदर ये ठंडा रहेगा और जब बाहर ठंडा होगा तो ये अंदर comparatively गरम होगा तो दिस रेली वोक्स करते हैं कि रस चड़ने से पहले काट लो अगर हम फरवरी काट लेते हैं तो उसमें क्या होता है इनमें स्टार्ट जो है कम रहती है अब आइडली हमें इनको ट्रीट करना चाहिए था जो अभी हमने नहीं किया है विच इस रेली रॉंग तो हम बोरिक आसे से इसको सब्सक्राइब करना चाहिए उसके लावा हम पुराना मेटीरियल बहुत खरीते हैं यह आप देखेंगे यह जो खिड़की है किसी पुराने मकान की यह जो है किचन में इस्तमाल हो जाएगी यह योल कैंट से किसी पुरानी आर्मी बेडिंग से खिड़की आई है इनको रि साथी में पीछे है यह किचन नेट हो गई और अगर आपको हमारे पिछले बंगलो वाला वीडियो याद है जिसमें रखा है बारा लाक में तीन बंगले इसके उपर एक लॉफ्ट स्पेस भी रहेगी पीछे जो आपको मकान दिख रहा है सफेद वो मेरे इन-लॉस का है डा इसमें जो उसमें दिवारे जो है सिरफ एक परदे का काम करती है एंड आई थिंक जैसे जैसे और कंस्ट्रक्शन बढ़ेगी मैं आपको आगे आगे अपडेट करता रहूंगा थैंक्यू गोप्रो स्टॉप रिगॉर्डिंग